नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की एसओपी जारी, महिलाओं को देने होंगे ये दस्तावेज। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के क्रियान्वयन के लिए मानक संचालन प्रक्रिया यानी एसओपी जारी कर दी गई है। बुधवार को Jharkhand कैबिनेट की बैठक में इसकी स्वीकृति मिलने के बाद महिला बाल सुधार एवं समाज कल्याण विभाग ने Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के क्रियान्वयन को लेकर एसओपी जारी की है। आपको बता दें कि राज्य में Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है। इस संबंध में यह स्पष्ट किया गया है कि 21 वर्ष से 50 वर्ष की महिलाओं को इस योजना का लाभ दिया जाना है। योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए महिलाओं को निम्न दस्तावेज देने होंगे। आवेदिका Jharkhand की निवासी होनी चाहिए, आवेदन के समय 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुकी हो और 50 वर्ष से कम आयु की हो। आवेदिका का आधार कार्ड एवं राशन कार्ड होना अनिवार्य है। आयकर अदा करने वाले परिवार से आवेदिका नहीं होनी चाहिए। आवेदिका स्वयं या उनके पति, अविवाहित आवेदिका के संदर्भ में पिता, केंद्र या राज्य सरकार अथवा केंद्रीय या राज्य सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों, विधिक निकाय, स्थानीय निकाय, शहरी निकाय तथा सरकार से सहायता प्राप्त संस्थानों में नियमित या अस्थायी कर्मी या संविदा प्राप्त कर्मी, मानदेय कर्मी के रूप में नियोजित न हो अथवा सेवानिवृत्ति के बाद पेंशन या पारिवारिक पेंशन प्राप्त नहीं कर रही हो और आवेदिका ईपीएफ धारी नहीं होनी चाहिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की कैबिनेट ने पारंपरिक ग्राम प्रधानों की दुगनी सम्मान राशि के प्रस्ताव को दी मंजूरी। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में बुधवार को प्रोजेक्ट भवन में कैबिनेट की बैठक हुई। इसमें सैंतीस प्रस्तावों पर मुहर लगी है, जिसमें मानकी, प्रगनैत, मुंडा ग्राम प्रधान, डाकुआ, परानिक, जोगमांझी, कुड़ाम नायकी, नायकी, गुड़ैत, मूल रैयत, ग्रामीण दिवरी यानी पुजारी, पढ़ा राजा, ग्राम सभा का प्रधान, घटवाल एवं तावेदार के देय सम्मान राशि को में दुगनी वृद्धि को कैबिनेट ने स्वीकृति दे दी है। तिरसठवीं सुब्रतो कप फुटबॉल, Jharkhand ने गुजरात को तीन जीरो से हराकर दूसरी जीत दर्ज की। Jharkhand की अंडर 17 बालिका टीम ने दिल्ली के तेजस फुटबॉल मैदान में चल रही तिरसठवीं सुब्रतो कप फुटबॉल प्रतियोगिता में लगातार दूसरी जीत दर्ज की है। बुधवार को खेले गए मैच में Jharkhand की टीम ने गुजरात को तीन जीरो के अंतर से पराजित किया है। आपको बता दें कि Jharkhand की ओर से नैना कुमारी, संजना उरांव और बबीता कुमारी ने एक एक गोल किए हैं।
एनआईए की नक्सलियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, खूंटी में दो ठिकानों पर की छापेमारी। एनआईए ने बुधवार 7 अगस्त को खूंटी में प्रतिबंधित नक्सली संगठन People's Liberation Front of India के जुड़े सदस्यों के ठिकानों पर छापेमारी की। इस दौरान एनआईए ने संदिग्धों के परिसर में छापेमारी कर कई आपत्तिजनक सामान जब्त किए। आपको बता दें कि एनआईए Jharkhand, बिहार, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में सक्रिय पीएलएफआई सदस्यों के कोयला व्यापारियों, रेल ठेकेदारों, व्यापारियों से जबरन पैसे वसूलने के मामले की जांच कर रही है। इन सक्रिय सदस्यों पर हत्या, आगजनी समेत कई हिंसा की घटनाओं के लिए साजिश करने का आरोप है। ये खास तौर पर व्यापारियों और ठेकेदारों में आतंक पैदा करने के लिए इस तरह के कृत्यों को अंजाम देने की योजना बनाते थे। Jharkhand के मेडिकल कॉलेजों के लिए चार चरणों में होगी काउंसलिंग। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी देश भर के मेडिकल कॉलेजों के पंद्रह फीसदी सीटों के लिए इस वर्ष चार चरण में काउंसलिंग करेगी। नीट यूजी में सफल विद्यार्थी पहले चरण की काउंसलिंग के लिए 14 से 16 अगस्त तक रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। रजिस्ट्रेशन शुल्क चुकाने और चॉइस फिलिंग करने के लिए 20 अगस्त तक का समय मिलेगा। पहले चरण सीट अलॉटमेंट 21 से 22 अगस्त के बीच होगा। विद्यार्थियों के चॉइस के आधार पर सीट अलॉटमेंट लेटर 23 अगस्त को जारी होगा। चिन्हित मेडिकल कॉलेज में विद्यार्थियों को 24 से 29 अगस्त तक नामांकन पूरी कर रिपोर्टिंग करनी होगी। चॉइस फिलिंग के दौरान विद्यार्थियों को मेडिकल मेडिकल कॉलेज की सीट फ्रीज, फ्लॉट और स्लाइड करने का भी विकल्प मिलेगा। पहले चरण की काउंसलिंग के बाद रिक्त सीटों का आकलन 30 से 31 अगस्त तक किया जाएगा। इसके बाद दूसरे चरण की काउंसलिंग 4 से 20 सितंबर तक, तीसरे चरण की काउंसलिंग 25 से 12 अक्टूबर तक और एक्स्ट्रा वैकेंसी राउंड 16 से 30 अक्टूबर तक पूरी की जाएगी। कंक्रीट के जंगल से बिगड़ा प्राकृतिक संतुलन, घर बनाए तो जरूर लगाए पेड़, वन महोत्सव में बोले सीएम हेमंत सोरेन। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि Jharkhand में जल, जंगल और जमीन हमेशा से ही हमारे जीने का जरिया रहा है, लेकिन सदियों से चली आ रही ये व्यवस्था अंधाधुंध विकास और शहरीकरण की दौड़ में पीछे छूटती जा रही है। आज हरे भरे पेड़ों से आच्छादित जंगल की जगह कंक्रीट के जंगल ने ले ली है। इसका सीधा असर हमारे पर्यावरण पर पड़ रहा है, प्राकृतिक संतुलन बिगड़ रहा है। अगर हम अभी भी नहीं चेते तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना होगा। आज ज़रूरत इस बात की है कि पर्यावरण संरक्षण की खातिर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने के अभियान का हिस्सा हम बने और पेड़ों को बचाने का संकल्प लें। वृक्षारोपण से पर्यावरण संरक्षण का संदेश देते हुए उन्होंने कहा कि जहां घर बनाए वहां एक पेड़ जरूर लगाए। वे वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग की ओर से रांची के भारतीय कृषि जैव प्रौद्योगिकी संस्थान में आयोजित पचहत्तरवें वन महोत्सव को संबोधित कर रहे थे।
हेमंत सरकार ने 3,909 कंपनियों को भेजा नोटिस। निजी क्षेत्र में स्थानीयों को नौकरी नहीं देने के मामले में हेमंत सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है। इस मामले में निजी क्षेत्र के 3,909 कंपनियों और प्रतिष्ठानों को नोटिस भेजा है। साथ ही बीस लाख पैंसठ हज़ार रुपये का जुर्माना भी वसूला है। वर्तमान में राज्य भर में सात हज़ार तिरासी नियोजक निबंधित हैं। इन्होंने अब तक ग्यारह हज़ार एक सौ छः स्थानीयों को ही नौकरी दी है। बताते चले कि झारखंड के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 एवं नियमावली 2022 संपूर्ण राज्य में 12 सितंबर 2022 से प्रभावी है। जिस भी निजी कंपनी, दुकान व अन्य प्रतिष्ठान में जहां 10 या 10 से ज़्यादा लोग काम करते हैं, उनको इस कानून के दायरे में रखा गया है। कंपनियों में स्थानीय लोगों की बहाली सुनिश्चित हो, इसके लिए विभाग की ओर से पोर्टल बनाया गया है। इस पोर्टल पर कंपनियों को अपने कर्मियों का पूरा ब्यौरा देना है। कर्मियों को स्थानीय प्रमाण पत्र भी पोर्टल पर उपलब्ध कराना होगा। श्रम विभाग की ओर से सितंबर 2021 में राज्य सरकार ने निजी क्षेत्र में पचहत्तर फीसदी स्थानीयों को बहाल करने संबंधी लाए गए कानून के प्रावधान लागू कराने के लिए कार्रवाई शुरू की है। इस कानून के मुताबिक निजी क्षेत्र की कंपनियों प्रतिष्ठानों में चालीस हजार तक के वेतन पर काम कर रहे कर्मियों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय अनिवार्य होंगे। रिम्स ओपीडी में मरीजों का आभा कार्ड बनाने की मुहिम शुरू। रिम्स व आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन झारखंड की ओर से बुधवार को रिम्स ओपीडी प्रांगण में ऑन स्पॉट आभा कार्ड बनाने की मुहिम चलाई गई। यह मुहिम कैपेसिटी बिल्डिंग कार्यक्रम के तहत शुरू की गई है। इसका उद्देश्य राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में ऑनलाइन आभा कार्ड व आभा आईडी निर्माण को प्रोत्साहन देना था। रिम्स प्रबंधन आभा कार्ड व स्कैन एवं शेयर को बढ़ावा दे रहा है। बुधवार को स्कैन व शेयर के जरिए 970 पर्ची बनाई गई। मुहिम के दौरान आभा कार्ड का लाभ उठाने के प्रति मरीजों के परिजन काफ़ी उत्सुक दिखे, ताकि उन्हें ओपीडी में रजिस्ट्रेशन के लिए लाइन में घंटों नहीं लगना पड़े। झारखंड में महिलाओं की बढ़ेगी आमदनी, दी जाएगी गोबर प्रोसेसिंग की ट्रेनिंग। झारखंड गौ सेवा आयोग राज्य में गायों के संरक्षण और संवर्धन के साथ साथ इससे जुड़ी लोगों की आमदनी बढ़ाने पर भी जोर दे रहा है। इस कड़ी में राज्य की ग्रामीण महिलाओं को गोबर प्रोसेसिंग से जोड़ा जा रहा है। झारखंड गौ सेवा आयोग ने बुधवार को 12 प्रस्तावों पर मंजूरी दी है। आपको बता दें कि झारखंड गौ सेवा आयोग की बैठक में अध्यक्ष राजीव रंजन, राज्य के कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह और आयोग के सदस्य शामिल हुए।